काल का यह यूग यानि की कली यूग आकिर खत्म कब होगा और सत्यूग यानि की ईश्वर कब है यूग जब सभी तरफ सुख ही सुख होगा पर्मा अनन्द ही पर्मा अनन्द होगा आकिर वो कब आएगा उसकी आकिरी डेट कब होगी कौन सी वो तारीक और कौन सा वो समय जब ये कलीूक खत्म होके सत्यूग आ जाएगा। और सबसे बड़ा सवाल आकि, जब ये परिवर्तन होगा कलीूक से सत्यूग चूँरे के अंदर परिवर्तन कैसे होगा। कब क्या कुछ होगा। ये सारी बातों के बारे में आज की इस वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे। दरसल एक पुरातन पुस्तक है जिसका माना जाता है कि लगबग साधे 600 साल पुरातन वो पुस्तक है। उसी किताब के संधर्ब से इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी सारी देने वालों क्या कि कलियू गंत की कौन सी तारिक उस किताब के अंदर लिखी है, सत्यू कैसे आएगा, क्या परिवर्तन होगा, ये सारी बाते ने उस किताब के अंदर लिखी हुई है। और इस वीडियो के अंदर भी ज़्यादा आपको एडिटिंग देखने को नहीं मिलेगी आपको डिरेक्ट में पूरी बात बताने वाला हूँ ताकि आप समझ पाओ कि उस किताब के अंदर क्या लिए अब देखो लोग आश्रच चेकी तरह जाएंगी ये वीडियो देखकर क्योंकि लोग आज तक ये मानते आए हैं कि कल्यू गंत की फाइनल डेट कोई बताई नी सकता लेकिन ये पहली किताब हमें ऐसी मिली जिसकी सारी भविश्यावानियां जो लिखी थी वो सारी सच हो चुकी हैं जो आज तक यहां तक कि कल की दिनाग को लेकर भी जो बाते लिखी थी थी ना कि जब जनवरी महीना खत्म होगा तब ही होगा वो बाते भी सच हो चुकी हैं यानि कि इसके अंदर लेकी हर एक बास सचाई की शकल में तब्दील हो रही है तो इसी किताब के अंदर पहले तो 2024 को लेकर एक बहुत बड़ी बात लिखी है जिसको लेकर मैंने वीडियो भी डाले उसके अंसार ये माना जाता है कि साल 2024 के अंदर भारत का युद्ध होगा चाइना या पाकिस्तान किसी देश के साथ और जब पाकिस्तान के साथ युद्ध होगा ना तब भारत उसके उपर परमागू हमला तक करेगी ये बात इस किताब के अंदर लिखी है अब यह कितनी सच होगी कितनी नहीं चले है ये तो भविश्या के गरब में चुपी बात है लेकिन कली यूगंत की तरह बढ़ते हैं तो इस वीडियो के अंदर पूरी इस बारे में चर्चा करेंगे तो इस वीडियो को पूरा अंतक देखना सो हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागताब सभी का मेरा नाम है खुश्दीप और आप देख रहे हैं के एस फैक यूट्यूब चैनल तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो पहले आपको बता दू कि अगर आप लोग इस वीडियो में दी गए जानकारी को हो पूरी लिखित रूप में पढ़ना चाते हैं वैं जानना चाते हैं कि कब कौन सी गटना क्या होगी तो इसको लेकर हमने एक e-book बनाई हुई है जिसका वास्तव एक मुल्या तो 700 रुपई के आसपास है लेकिन हम आपको मातर 300 रुपई में अभी दे रहे हैं उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा तो वहाँ पर आप मेरे वर्टसप पर आकर यह चीज़े पराप्त कर सकते हैं और यह एक e-book है तो चलिए वापिस बढ़ते हैं इस वीडियो की तरफ तो आपको मैं बताऊक्व की दरसल दोस्तो बहुत सारे لوगों के मेंमें एक प्रशन आता है की कलियोग खत्म कब होगा सत्योग कब आएगा प्रन्तो कैसा होगा सत्योग और कलियोग खत्म कैसे वो सब चीजें होगी, कैसे होगा, कि जैसे दिन से रात चड़ जाता है, तो क्या ऐसा ही होगा, जी हाँ, ऐसी होगा, प्रंतो आपको क्या लगता है, कि ये सब क्या वाके में इतना समूतली हो जाएगा, दरसल लोगों को ऐसा लगता है, कि आज रात आप कलियुक में सो सुबह उठोगे तो सुबह आप सिदा सत्यूग के अंदर उठोगे फूल बरस रहोंगे देवी देवता सामने खड़े होंगे अप सराइन रत्या कर रही होगी ऐसे कुछ कल्पना लोग आज कल करते आ रहे लेकिन ये बिल्कुल गलत है दरसल कल्यूग से सत्यूग जब आता इस से एक सेकंड पहले कल्यूग था एक सेकंड बाद सत्यूग था वो मुवमेंट ऐसा होने वाला है जो काफी लोगों के होश उड़ा दे अब ये सारी बाते सुनकर मेरे को पता है कि आप लोग कनफ्यूज हो रही हो बैप पिछले गंटे में तो कल्यूग था ऐसा समय को तब होगा जब पूरां तर्सत्यूग आ चुगा होगा उससे पहले कल्यूग की स्परकार समाप्ट करा जाएगा कि लोगों को अभास होता चला जाएगा लेकिन उन्हें पता नहीं चलेगा कि प्रकिरिया को क्या नाम दे देरे दीरे करके बुराई पूरे अपने प्रादिक्शन पैदा हुता नज़र आ रही कि 7 में तो कहा जा रहा है कि बुराइफू होता चली जाएगी होते हो जब कलियूग सत्यूग परिवर्तन होगा तब कैसा होगा तो चलिए आपको एक थोड़ी टीपिकल लेगवेंज में बताता हूँ दरबसल यह जो समय है ना इसको कहा जाता है संदी काल का समय जैसे जब सूर्य अस्त हो रहा होता है तो कहीं सूर्य उद्या भी हो रहा होता है जब रात के बाद दिन होता है तो एक इसे ब्रहम मुरत कहा जैते एक समय आता है जब चंद्रमा छुप रहा होता है जब रात होती है सूर्य छुप रहा होता है चंद्रमा आ रहा होता है तो तो जब मद्याकाल का शाया काल, हम समय कहते हैं साया काल, तो वैसा सा वो ऊसमें पर 30 होता है, जब कल यूग से स्दिक्योक के बीच में आता होता है, मतलब थोड़े गंटे का होता है, प्रणतू, जब युग परिवर्तन की बात आती है ना, यह संदीकाल का नाम इसे दिये गया, यह थोड़े गंटे का नहीं होता, क्योंकि कल यूग, लाखों साल का, हजारों साल चला, शत्यूग जो अगला आएगा, वो हजारों साल चलेगा, तो इसी प्रकाज जो संदीकाल है ना, वो भी कई सालों तक चलता है, और धर्म गरंतों की माने ना तो जो संदी काल है वो शुरू हो चुका है कब का और वो अभी चल भी रहा है ठीक है तो आपके होता है कि दोस्तों संदी काल में क्या हुआ इश्वर के बेजी हो जो संत पीर फकीर है ना उनका मकसद था ज्यादा से ज्यादा लोगों को किताब की माने साल 27 तक सत्यूग आ जाएगा ऐसा माना जाता है हलांकि कोई प्रूफ नहीं मिलता मैं आपको कहीं ऐसा प्रूफ दिखा दू ऐसा किताब के अंदर भविश्यावानिया करी जाती है तो उससे पहले आप माना यह जाता है कि मनुश्या को 84 लाक जोनियों में बार बार आत्मा को जाना पड़ता है अगर उसकी मुक्ति ना हुई हो यह तो अभी सभी आप मानते हैं कभी उपश्यू बनेगा कभी बक्री बनेगा कभी पेड़ पोदे बनेगा यह सब चीजे होती चली जाती है लेकिन वहीं संत पीर फकीर का मकसद दी हो जाते हैं इसक थोड़ा थोड़ा आगे टालते चले जाते हैं ताकि जतनी लोग हो सकें इस चक्र से बाहर निकल वाएं लेकिन अब जो बुराई की वह परचांट रूप होंगे जो नहीं जूड़ेंगे इस यह जो अपनी बुराई फैलाते चले जाएंगे इस यह के नाम को रोकन का प् प्रहेज दिया जाएगा लेकिन चंद लोग होंगे जो सत्यूग में परिवेश कर जाएंगे और चंद लोग ऐसे होंगे जे बेश्चेक उनकी मृत्यू भी हो जाए इसके अंदर परन्तु फिर जैनम में नहीं पड़ेंगे उनकी मुप्ति हो जाएगी वह वापिस इश् के अंदर 2024 की ही भविश्यावानिये स्पैसिपिकली लिखी हुई है डिस्क्रिप्शन वे कमेंट सेक्शन के अंदर आपको लिंक मिल गए उसके उपर क्लिक करके आप खरी सकते हैं दोस्तों आज की वीडियो में इतने आश्या करते हैं आपको जानकरी पसंद आई होगी मि में तब तक के लिए रब रखा